Hey friends, once again welcome back to my channel. और फ्रेंड, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है foodrelatedvocabulary. और आज का हमारा जो फर्स्ट वर्ड है वो है लोई। लोई जो हम आटे की छोटी-छोटी लोइयां बनाते हैं रोटी बनाने के लिए, उसे हम English में कहते हैं डो बॉल। डो बॉल यानी कि लोई। गुथा हुआ आटा, गुथा हुआ आटा जिसकी हम लोइयां बनाकर उसकी हम रोटी बनाते हैं, उसे हम English में कहते हैं डो। डो यानी गुथा हुआ आटा। रोटी, रोटी जो हम आटे की रोटी बनाते हैं उसे हम English में टॉर्टिला कहते हैं। टॉर्टिला यानी कि रोटी। पराठा, पराठे को हम English में फ्लैट ब्रेड बोलते हैं गाइस। फ्लैट ब्रेड यानी कि पराठा। नेक्स्ट है गोभी का पराठा। गोभी के पराठे को हम English में कहते हैं cauliflower stuffed flat bread. Cauliflower stuffed flat bread. आलू का पराठा, आलू का पराठा को हम English में कहते हैं potato stuffed flat bread. Potato stuffed flat bread. Next है भरवा बैगन। भरवा बैगन इसे हम English में कहते हैं stuffed eggplant. Stuffed eggplant यानी कि भरवा बैगन। इलायची दाना, इलायची दाना जो कि प्रसाद वगैरह में मिलता है हमें, छोटा-छोटा होता है, मीठा लगता है, उसे हम English में कहते हैं कॉन्फिट। कॉन्फिट यानी कि इलायची दाना। भुना हुआ चना, ये भी हमें प्रसाद में मिलता है। भुने हुए चने को हम English में कहते हैं रोस्टेड ग्राम। रोस्टेड ग्राम यानी कि भुना हुआ चना। मिश्री, मिश्री तो सबको पता होगी और सबने खाई भी होगी। मिश्री को English में कहते हैं शुगर कैंडी। शुगर कैंडी यानी कि मिश्री। पेटीज, पेटीज को हम English में पफ पेस्ट्री कहते हैं। पफ पेस्ट्री यानी कि पेटीज। नेक्स्ट है टोस्ट। टोस्ट को हम English में जो हम चाय के साथ खाते हैं, इस टोस्ट को हम English में रस्क बोलते हैं। रस्क यानी कि टोस्ट। नमकीन, नमकीन, अ, जो हम खाते हैं, नमकीन को हम English में क्रिस्प सॉल्टी बोलते हैं। क्रिस्प सॉल्टी यानी कि नमकीन। सैंडविच, सैंडविच को हम English में भी सैंडविच ही कहते हैं, फिर चाहे वो पनीर सैंडविच हो, पोटैटो सैंडविच हो, उसे हम सैंडविच ही बोलेंगे। पापड़, पापड़ को English में पपाडम बोलते हैं। पपाडम यानी कि पापड़। पापड़ तो I am sure सभी को बहुत पसंद होगी। नेक्स्ट है मुरब्बा। मुरब्बे को हम English में जैम बोलते हैं। जैम यानी कि मुरब्बा, चाहे आम का जैम हो या एप्पल का, उसे हम मु-, मुरब्बा बोलेंगे। सिरका, सिरके को हम English में विनेगर कहते हैं। विनेगर यानी कि सिरका। नेक्स्ट है अचार। अचार जो कि हम, अ, खाने के साथ खाते हैं, उससे खाने का टेस्ट और बढ़ जाता है। इसे हम English में पिकल बोलते हैं। पिकल। बुढ़िया के बाल, बुढ़िया के बाल I am sure बचपन में सभी ने खाए होंगे। इसे हम English में कैंडी फ्लॉस या फिर कॉटन कैंडी बोलते हैं। नेक्स्ट है दलिया। दलिया को हम English में पॉरेज बोलते हैं। दलिया यानी कि पॉरेज। गाइस ये बहुत ही हेल्दी, हेल्दी होता है।
कुल्फ़ी, कुल्फ़ी को हम English में इंडियन आइसक्रीम बोलते हैं। कुल्फ़ी यानी कि इंडियन आइसक्रीम। नेक्स्ट है शिकंजी यानी कि नींबू का शरबत या फिर शिकंजी। आ, इसे सभी ने पिया होगा, इसे हम English में लेमोनेड बोलते हैं। लेमोनेड यानी कि शिकंजी। राब, राब ये गन्ने के रस से बनाया जाता है, ये गुड़ जैसा होता है, इसे हम English में ट्रिकल बोलते हैं। ट्रिकल यानी कि राब। छाछ, छाछ जो हम पीते हैं उसे हम English में कहते हैं बटर मिल्क। बटर मिल्क यानी कि छाछ। नेक्स्ट है भुट्टा, भुना हुआ भुट्टा, इसे हम English में कहते हैं रोस्टेड कॉर्न यानी कि भुना हुआ भुट्टा, रोस्टेड कॉर्न। लापसी, लापसी यानी कि किसी चीज़ का घोल, जैसे बेसन का है, मैदे का है, उसे हम English में कहेंगे बैटर, बैटर यानी कि लापसी। मांस, मांस को हम English में कहते हैं मीट, मीट यानी कि मांस। और हमारा नेक्स्ट वर्ड है उबला अंडा। उबले हुए अंडे को हम बॉयल्ड एग कहते हैं, और अंडा अगर उबला नहीं होता तो उसे हम नॉर्मल एग बोलते हैं, अगर उबला है तो हम उसे बॉयल्ड एग बोलेंगे। अंडे की जर्दी, अंडे के जो बीच वाला येलो पार्ट होता है उसमें काफ़ी फैट होता है, उसको हम English में योक बोलते हैं। योक यानी कि अंडे की जर्दी। आमलेट, आमलेट को हम English में भी आमलेट ही बोलेंगे, आमलेट को हम English में आमलेट ही बोलेंगे। और हमारा लास्ट वर्ड है अंडे की भुर्जी, स्क्रैम्बल्ड एग। स्क्रैम्बल्ड एग यानी कि अंडे की भुर्जी। फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ एक नए video के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thank you for watching.